जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी भावी कांस्टेबल भाइयों का आपके अपने favourite education channel Study Exam Academy पर। भावी कांस्टेबल भाइयों के लिए Study Exam Academy लगातार यहां पर संघर्ष कर रही है ताकि सभी विद्यार्थी अपना खाकी वर्दी का सपना पूरा कर सकें। सभी साथी लाइव जुड़ जाएं। आज अपना एक मॉडल पेपर होने वाला है कांस्टेबल भर्ती परीक्षा को लेकर। सभी मेरे खाकी के दीवाने क्लास में लाइव जरूर जुड़ें और अपना Telegram group Study Exam Academy link description में है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। जितने भी साथी कांस्टेबल बनना चाहते हैं, सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, सभी का स्वागत है। एक बार क्लास को लाइक ज़रूर कर दें। और पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। हाड़ौती के पठार में राजस्थान का कौन सा क्षेत्र ऊंचाई पर बसा हुआ है? दक्षिणी पूर्वी, दक्षिणी, दक्षिणी पश्चिमी या उत्तरी पूर्वी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिणी पूर्वी पठार, पठारी जो प्रदेश है हाड़ौती क्षेत्र में राज्य का नौ पॉइंट कितना भाग आता है? नौ पॉइंट तीस प्रतिशत भाग आता है। इसका विस्तार दक्षिणी पूर्वी राजस्थान के कोटा, बूंदी, बारा, बांसवाड़ा और झालावाड़ जिलों में देखने को मिलता है। तो राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा दक्षिणी पूर्वी। जो भी यहाँ पर भावी कांस्टेबल भाई आंसर बता रहे हैं सभी का राइट आंसर आ चुका है। बिल्कुल, हजारों घरों के दीप जलाने अकेला ही निकला हूँ। राजस्थान में सबसे अधिक नमक उत्पादित होता है। सबसे ज़्यादा नमक का उत्पादन कहाँ पर होता है? सांभर झील, पंचपदरा झील, लूणकरणसर झील, फलोदी झील। फलोदी झील कहाँ पर है बब्बर शेरू? लूणकरणसर झील कहाँ पर है? बीकानेर में है। पंचपदरा झील बाड़मेर में है। सांभर झील जयपुर में है। सबसे अधिक नमक का उत्पादन, देश की सर्वाधिक नमक उत्पादन झील है वो आपकी सांभर झील है। एक नंबर राइट आंसर हो जाएगा। और इस झील में नमक उत्पादन का कार्य सांभर साल्ट लिमिटेड कंपनी करती है, जिसमें कितना नमक का उत्पादन होता है ये प्रश्न एग्जाम में आ चुका है, आठ पॉइंट सात प्रतिशत। बिल्कुल नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं बिना देरी किए हुए। सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, स्वागत है सभी का स्वागत है। राजस्थान के किस जिले में प्राकृतिक गैस के बड़े भंडार खोजे गए हैं? जैसलमेर, धौलपुर, बांसवाड़ा या बीकानेर? प्राकृतिक गैस के बड़े भंडारों की खोज कहां पर की गई है? मैं कमेंट रीड कर लेता हूं, आप सभी साथी आंसर बताएं। और क्लास में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना और Unacademy की एक बड़ी घोषणा, आरपीएससी की तैयारी को मजबूत करें लिमिटेड पीरियड ऑफर के साथ में।
जल्दी कीजिए, इस मौके को हाथ से न जाने दें। आज ही 12 महीने का subscription खरीदें और साथ में 2 महीने का subscription बिल्कुल फ्री में पाएं और 24 महीने का subscription खरीदने पर 3 महीने का subscription बिल्कुल फ्री दिया जा रहा है Unacademy एप्लीकेशन पर। तो देर किस बात की, बब्बर शेरू अभी download करें Unacademy, राजस्थान का ही नहीं पूरी दुनिया का सबसे लोकप्रिय एप्लीकेशन। लिंक डिस्क्रिप्शन में या प्ले स्टोर पर है। इस प्रश्न का राइट आंसर आ चुका है, किस जिले में प्राकृतिक गैस के बड़े भंडार खोजे गए हैं? तो राइट आंसर बिल्कुल सभी का करेक्ट है, जैसलमेर बाड़मेर क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी का राइट आ चुका है। बिल्कुल पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस जैसलमेर जिले के मनिहारी, तनोट, घोटारू इन क्षेत्रों में मिले हैं। एक नंबर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है? बहुत ही शानदार प्रश्न है। जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही 2011 में जो अपनी जनगणना हुई थी उसके आंकड़े के अनुसार 21.3%, जबकि पिछले दशक में यानी 2001 की जनगणना के अनुसार ये वृद्धि दर रही थी 28.41%। दोनों चीजें छाप लेना। नेक्स्ट प्रश्न आ चुका है, वर्ष 2011 में राजस्थान में सर्वोच्च महिला साक्षरता किस जिले में अंकित की गई? झुंझुनू, जयपुर, कोटा या अजमेर? महिला साक्षरता तो सर्वाधिक साक्षरता महिला है कोटा में। कहां पर है? कोटा। और सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले 5 जिलों का क्रम एग्जाम में पूछा जाता है। कोटा की महिला साक्षरता कितनी है? 65.9%। हाँ, तो सबसे ज़्यादा कोटा की है, उसके बाद में जयपुर की है। किसकी है? जयपुर। उसके बाद यदि आपको ऑप्शन में कोटा नहीं दिया गया हो तो आपका जयपुर राइट हो जाएगा। यदि गुरुजी जयपुर और कोटा दोनों नहीं हुए ऑप्शन में तो, तो 3 नंबर पर आपका झुंझुनू हो जाएगा। एग्जामिनर ऐसा प्रश्न नहीं देगा, इसमें आपको कोटा है इसको गायब कर देगा, उसके बाद पूछ लेगा। तो कोटा नहीं है तो आपका राइट हो जाएगा जयपुर। गुरुजी जयपुर नहीं हो तो, तो झुंझुनू राइट हो जाएगा, झुंझुनू ही नहीं हो तो, तो गंगानगर हो जाएगा, गंगानगर ही नहीं हो तो सीकर हो जाएगा। तो ये क्रम याद रखना। अगला प्रश्न है कि तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता को समर्पित है? तेरह तालियां, तेरह ताली नृत्य तेरह मंजीरे बांधकर किया जाता है महिलाओं के द्वारा, गोगा जी, रामदेव जी, पाबू जी या देवनारायण जी। जो तेरह ताली नृत्य है ये कामड़ जाति यानी रामदेव जी के भोपे की औरतें सिर में, सिर से लेकर पांव तक विभिन्न स्थानों पर तेरह मंजीरे बांधकर दोनों हाथों के मंजीरों में यहाँ पर आघात करते हुए करती है ये नृत्य। पोक डूंगरपुर, पोखरण, डीडवाना में ये प्रचलित है। तो राइट आंसर हो जाएगा रामदेव जी, 2 नंबर राइट। रामदेव जी का मेला लगता है रामदेवरा, वहाँ पर ये नृत्य काफ़ी प्रचलित है। इसके अलावा ये डूंगरपुर जिले में किया जाता है, नागौर जिले में भी देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है कि रामा सपीर के नाम से प्रसिद्ध संत का सही नाम क्या है? मेजर राम सिंह, रामदेव, रामचंद्र या कबीर दास? रूणी रूणीचेरा धणी, पीरों का पीर रामा सपीर।
बिल्कुल रामदेव जी, दो नंबर राइट हो जाएगा। रामदेव जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? अरे इनका प्रसिद्ध मंदिर तो जैसलमेर जिले में है, लेकिन बहुत सारे विद्यार्थी जैसलमेर में तुक्का मार के आ जाते हैं, लेकिन इनका जन्म हुआ था बाड़मेर जिले में। कहाँ पर हुआ था? बाड़मेर जिले में हुआ था, उडू कश्मीर बाड़मेर में। हाँ, कब हुआ था? तेरह सौ बावन ईस्वी में। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। क्लास पूरा जरूर देखा करो ताकि आपको लाभ मिल सके एग्जाम में। नौटंकी तथा रामलीला राजस्थान के किस भाग में अधिक लोकप्रिय है? उत्तरी, पूर्वी, पश्चिमी या दक्षिणी भाग? रामलीला, नौटंकी, राइट आंसर क्या हो जाएगा? नौटंकी राजस्थान के पूर्वी जिले अलवर, भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर और करेल करौली जिलों में, बिल्कुल मेलों में या कोई त्योहारों पर ये किया जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल पूर्वी, दो नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं जो काफी महत्वपूर्ण है। गोगा जी का प्रमुख मेला गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में भरता है, जबकि दूसरा मेला कहाँ भरता है? दूसरा मेला भरता है गोगा जी की ओल्डी सांचौर में। कहाँ पर? गोगा जी की ओल्डी सांचौर, दो नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जीण माता कौन से राजपूत वंश की कुल देवी है? चौहान, गुहिल वंश, सिसोदिया या राठौड़? जीण माता का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर है? जीणवास गांव सीकर में है, ऊंची पहाड़ी पर है, हरस की पहाड़ी पर। हाँ, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? इन्हें चौहानों की कुलदेवी या शेखावाटी क्षेत्र की लोक देवी के नाम से जाना जाता है। इनका मंदिर हरस की पहाड़ी रेवासा सीकर में है। एक नंबर राइट आंसर हो जाएगा चौहान वंश। नेक्स्ट अगला देखते हैं। तगड़ी पहनी जाती है। कल मैंने आभूषण की एक क्लास ली थी, वो देख लेना। गले में, हाथ में, कमर में या पैरों में तगड़ी आभूषण। बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा तगड़ी हो गई, कणकती हो गई, ये कमर में पहनते हैं। अरे कमर बहुत तगड़ी लगती है। तीन नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मेवाड़ के मगरा क्षेत्र में भीलू के कालाजी कौन है? एक नंबर है केसरियानाथ, बी है ऋषभदेव, सी आदिनाथ और डी है उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? धुलेव स्थान पर आदिनाथ जी, जिन्हें ऋषभदेव जी भी बोलते हैं, इनका मंदिर स्थित है और इस मंदिर में संसार में सर्वाधिक केसर चढ़ाने, बिल्कुल सर्वाधिक केसर यहाँ पर चढ़ाई जाती है, इसलिए इन्हें केसरिया नाथ जी भी बोलते हैं। देखो इन्हें हम ऋषभदेव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कालाजी, ऋषभदेव जी, या इन्हें हम बोलते हैं केसरिया नाथ जी, क्योंकि यहाँ पर केसर चढ़ाई जाती है, केसर टपकती रहती है। और ऋषभदेव जी के मंदिर में मूर्ति काले पत्थर की है, मूर्ति है काले पत्थर की, इसलिए हम काला जी बोलते हैं, ठीक है। और आदिनाथ जी इनका दूसरा नाम है, तो राइट आंसर चार नंबर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अरे केसरिया नाथ जी, ऋषभदेव जी और आदिनाथ जी सभी एक ही व्यक्ति है, काला जी वगैरह। अगला प्रश्न क्या है? मयूर ध्वजगढ़ किले को कहा जाता है? मेहरानगढ़ दुर्ग, सोनारगढ़ दुर्ग, गागरोन दुर्ग या रणथंभौर दुर्ग?
मेहरानगढ़ दुर्ग, बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर हो जाएगा मेहरानगढ़ दुर्ग। मेहरानगढ़ दुर्ग कहा जाता है, मोर ध्वज दुर्ग कहा जाता है। इसके अलावा गढ़ चिंतामणि इसे कहते हैं। इस किले का निर्माण 400 मीटर ऊंची चिड़ियानाथ की या चिड़िया टूक की पहाड़ी पर राव जोधा ने करवाया था। इस किले में एक प्रसिद्ध चामुंडा माता का मंदिर भी है। बिल्कुल अगला प्रश्न देखते हैं। जोधपुर में है बिल्कुल। सुंधा माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? बाड़मेर, जालोर, जयपुर या सीकर? अरावली पर्वत श्रृंखलाओं में 1220 मीटर ऊंचाई पर है। अरावली की पहाड़ियों में 1220 मीटर की ऊंचाई पर। सुंधा पर्वत पर जसवंतपुरा पंचायत समिति क्षेत्र में दांतलावास ग्राम के समीप चामुंडा देवी का प्रसिद्ध मंदिर है। ये जालोर का एक प्रसिद्ध धार्मिक स्थल भी है। सबसे पहला रोपवे वहीं यहीं पर लगाया गया था। दो नंबर राइट हो जाएगा जालोर। अगला प्रश्न देखते हैं। गोडवाड़ी बोली का क्षेत्र है चूरू, बूंदी, सिरोही, अलवर। आज मैंने मॉर्निंग में ही जो क्लास ली थी अपनी बोलियों वाली, उसमें आपने ये प्रश्न राइट किया होगा। अब देखते हैं किसका गलत आता है। सुबह वाली क्लास देख लेना, नहीं देखी है तो। बिल्कुल गोडवाड़ी बोली जालोर जिले की आहोर तहसील के पूर्वी भाग से प्रारंभ होकर पाली में बोली जाती है। यहाँ तक ये क्षेत्र है, यहाँ तक ये उपबोली है जो मारवाड़ी की एक उपबोली से बोलते हैं। तो राइट आंसर आपका तीन नंबर हो जाएगा सिरोही। क्या हो जाता है? सिरोही। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि अचलदास खिंचीरी वचनिका से कहाँ का इतिहास मुख्य रूप से ज्ञात होता है? जालोर, जैसलमेर, अजमेर या गागरोन? राइट आंसर बताएं देखें। अचलदास खिंचीरी वचनिका इसके लेखक कौन है? इसके लेखक कौन है? बिल्कुल शिवदास गार्डन है। वीर, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका चार नंबर गागरोन। क्या हो जाएगा? गागरोन। कहाँ पर है? झालावाड़ में। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। हमीर महाकाव्य के लेखक कौन है? नयन चंद्र सूरी, मरुतुंग, करणीदान या कवि चंद्रशेखर? हमीर महाकाव्य के लेखक कौन है? बिल्कुल नयन चंद्र सूरी, एक नंबर आपका राइट हो जाएगा। नयन चंद्र सूरी के द्वारा लिखा गया ग्रंथ है। इसमें रणथंभौर के जो चौहान वंश है उनका यहाँ पर इसमें इतिहास लिखा गया है। और इस ग्रंथ में जब अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था, कब किया था? तेरह सौ एक में। उस समय का पूरा यहाँ पर इसमें इतिहास देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन कब और किसने किया? हाँ, राइट आंसर बताएं। भारतवर्ष में सर्वप्रथम राजस्थान में किया गया पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था, जो अपने प्रधानमंत्री थे दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। कहाँ पर किया था? अपने नागौर जिले के बगदरी गांव में। दो अक्टूबर, बिल्कुल एक नंबर राइट हो जाएगा, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। अगला प्रश्न देखते हैं। शोध केंद्र दे रखे हैं और सूची एक और दो को मिलान करना है।
धनिया, घोड़ा, सरसों, भेड़। राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीचे देखो कूट दे रखा है, इनको आपको मिलान करना है। धनिया अजमेर में होता है, घोड़ा बीकानेर के प्रसिद्ध है, बीकानेर में देखने को मिलते हैं। और इसके अलावा सरसों, सरसों सेवर भरतपुर में है सरसों के अंदर, और भेड़ हो गया आपका कोटा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल चार नंबर आपका राइट हो जाएगा, सभी का राइट आना चाहिए। केंद्रीय ऊन जो विश्लेषण प्रयोगशाला है वो है बीकानेर। राष्ट्रीय भेड़ और अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? एविका नगर टोंक के अंदर। राष्ट्रीय सरसों उद्यान है सेवर भरतपुर में। सरसों उद्यान कहाँ पर है? भरतपुर में है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि चूलिया जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? बनास नदी, माही नदी, मेनाल नदी या चंबल नदी? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर चंबल नदी पर। चंबल नदी को किस किस नाम से जानते हैं? इसे कामधेनु के नाम से जानते हैं। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं। इसबगोल का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? उदयपुर, जालोर, राजसमंद या नागौर? भारत का सर्वाधिक इसबगोल राजस्थान में उत्पादित होता है, ध्यान रखना। और विश्व में इसबगोल का उत्पादन 40% अकेला जालोर जिले में होता है। बिल्कुल जालोर हो जाएगा, सबसे ज़्यादा इसबगोल जालोर में होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? अविका नगर टोंक, पथमेड़ा जालोर, बस्सी जयपुर या जोहड़बीड़ बीकानेर। या बात करूं मैं ऊँटों की तो भारत में सर्वाधिक ऊँट राजस्थान में मिलते हैं। राजस्थान में सर्वाधिक बाड़मेर हो गया, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़। और इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका जोहड़बीड़ बीकानेर, चार नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। सहकारी साख समितियों का ढांचा है एक स्तरीय, दो स्तरीय, तीन स्तरीय या चार स्तरीय? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन स्तरीय। एक तो शीर्ष, शीर्ष स्तर, दूसरा जिला स्तर पर, तीसरा है प्राथमिक स्तर पर। अगला देखते हैं, यहाँ पर पार्क दे रखा है और उनकी स्थापना दे रखी है। इस दे रखे हैं कौन सा पार्क किस स्थान पर है, तो राइट आंसर बताना है। पहला है स्टोन पार्क, जो कहाँ पर है? Dholpur Karauli. Biotechnology park Sitapura Jaipur. सूचना तकनीकी पार्क जयपुर, जोधपुर, कोटा, उदयपुर। और Japanese park Neemrana Alwar. Right answer क्या हो जाएगा?
बिल्कुल जो भी यहाँ पर तुक्का मार रहे हैं ना उन सभी का गलत है, तुक्का बाजू का सभी का गलत है। बिल्कुल एक नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बेराट में जो पुरातात्विक अवशेष मिले हैं वे किस काल से संबंधित है? मौर्य काल, गुप्त काल, मध्यकाल या उत्तर गुप्त काल? बेराट सभ्यता जयपुर से लगभग 80 किलोमीटर दूरी पर बाणगंगा नदी के किनारे स्थित है। यहाँ उत्खनन करने पर, खुदाई करने पर मौर्यकालीन पुरातात्विक अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा मौर्यकालीन। अगला है कि ढाई दिन का झोंपड़ा कहाँ पर है? अजमेर, बीकानेर, जोधपुर या उदयपुर? तो ये आपका अढ़ाई दिन का झोंपड़ा अजमेर में है, जिसका निर्माण करवाया था चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ ने। संस्कृत पाठशाला के रूप में इसको ग्यारह सौ तिरपन ईस्वी में इसका निर्माण करवाया गया। बाद में कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस पाठशाला को पाठशाला को तोड़वा कर यहाँ पर मस्जिद का निर्माण करवाया। तो राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर अजमेर में है। अगला देखते हैं कौन सा महाराणा कुंभा के द्वारा रचित ग्रंथ नहीं है? प्रसाद मंडन, संगीत राज, सूंड प्रबंध या संगीत मीमांसा। ये प्रश्न को कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। मेवाड़ के शासक थे महाराणा कुंभा। इसमें देखो एक संगीत राज हो गया, दूसरा संगीत मीमांसा, सूंड प्रबंध, ये तीन है। प्रसाद मंडन ग्रंथ कुंभा के प्रधान शिल्पी मंडल द्वारा लिखित है। तो राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा प्रसाद मंडन। प्रसाद मंडन ये कुंभा ने नहीं लिखा, इसके लेखक कौन है? बिल्कुल शिल्पी मंडन, इसके मंडन ही है। एक नंबर आपका राइट हो जाएगा। जयपुर शहर का निर्माण किस वर्ष हुआ? आमेर के शासक सवाई जयसिंह द्वितीय ने 18 नवंबर 1727 ईस्वी को जयपुर शहर की स्थापना की। इसका मुख्य जो वास्तुकार था वो था पंडित विद्याधर भट्टाचार्य। तीन नंबर राइट हो जाएगा 1727 में। जोधपुर शहर के संस्थापक कौन थे? राव मालदेव, राव दुद्दा, राव चंद्रसेन या राव जोधा? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? झटके के साथ आंसर आना चाहिए। मारवाड़ के शासक राव जोधा थे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर हो जाएगा। इन्होंने चौदह सौ उनसठ ईस्वी में, कब? चौदह सौ उनसठ ईस्वी में जोधपुर नगर की स्थापना की और एक चिड़ियाटुक पहाड़ी के ऊपर एक दुर्ग का निर्माण करवाया जिसे मेहरानगढ़ का किला कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। कोटा बूंदी मार्ग पर देवपुर गांव के निकट सोलह सौ तिरासी ईस्वी में निर्मित छतरी के स्तंभों की संख्या कितनी है?
आप प्रश्न से समझ गए होंगे किसकी बात कर रहा हूं मैं। अरे चौरासी खंभों की छतरी है। कितने खंभों की? चौरासी खंभों की छतरी। छतरियों वाली मैंने क्लास करवाई थी, उसमें आपको याद होना चाहिए। बूंदी जिले में देवपुरा गांव के निकट विशाल छतरी का निर्माण किसने करवाया? अनिरुद्ध सिंह ने करवाया था। राव अनिरुद्ध सिंह ने करवाया था अपने भाई देवा की स्मृति में, जिसमें कुल चौरासी खंभे हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय आवा के ठाकुर कुशाल सिंह को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने यहाँ पर शरण दी? आसोप, कोठरिया, लांबिया या आलनियावास। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन के आवा युद्ध में क्रांतिकारियों की हार हो जाती है। इस हार के बाद आवा के जो ठाकुर थे कुशाल सिंह, वो वहां से बचकर भाग जाते हैं और मेवाड़ चले जाते हैं। मेवाड़ में कोठारियों के कोठारिया के ठाकुर रावत जोध सिंह ने उनको शरण दी थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल कोठारिया हो जाएगा। दो नंबर आपका राइट है। अगला प्रश्न है कि अजमेर का राजस्थान में विलय कब हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस, उनचास, उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ छप्पन। राजस्थान एकीकरण के अंतिम चरण में एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में विलय कर दिया गया और राज प्रमुख का पद समाप्त करके राज्यपाल का पद सर्जित किया गया। उन्नीस सौ छप्पन, चार नंबर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बताओ देखें। तूरे, शेरपेज, बालाबंदी, दुगदुगी, गोसपेज, पछेवड़ी, लटकन आदि क्या है? आदिवासी स्त्रियों की साड़ी के रंग है, पगड़ियों में लगाए जाने वाले आभूषण है, लहरियों के प्रकार है या उपरोक्त सभी है? ये सभी क्या है? बिल्कुल पगड़ियों में लगाए जाने वाले आभूषण है, ध्यान रख लेना। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं। किस संप्रदाय को जयपुर के शासक सवाई जयसिंह का संरक्षण प्राप्त था? रामसनेही संप्रदाय, दादू संप्रदाय, लालदासी संप्रदाय या रामानंदी संप्रदाय? सवाई जयसिंह का संरक्षण किसको प्राप्त था? बिल्कुल रामानंदी संप्रदाय का। चार नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह की शाह जहानी मस्जिद का निर्माण किस मुगल शासक द्वारा करवाया गया? कौन सी दरगाह की शाह जहानी मस्जिद का निर्माण? जहांगीर, अकबर, औरंगजेब या शाहजहां? राइट आंसर आना चाहिए, बिल्कुल शाहजहां ने करवाया। चार नंबर आपका राइट हो जाएगा। निम्न में से किस मंदिर को खम्भू का अजायबघर कहा जाता है? रणकपुर का जैन मंदिर, विमलशाही जैन मंदिर, लोणवशाही मंदिर या धुलेव का ऋषभदेव मंदिर? खम्भू का अजायबघर, किस मंदिर को खम्भू का अजायबघर कहा जाता है?
बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा रणकपुर के जैन मंदिर को। रणकपुर के जैन मंदिर कहाँ पर है? पाली में है, पूछा जाता है एग्जाम में। जैन वैष्णव व शैव मंदिर बिल्कुल, जिसमें सबसे सुंदर विशाल मंदिर चौमुखा मंदिर है, जिसमें कुल 24 मंडप है, 84 शिखर है और 1444 कितने स्तंभ है यहाँ पर, कितने खंभे हैं? 1444 खंभे हैं। किसी भी स्तंभ का अलंकरण दूसरे स्तंभ से यहाँ पर मैच नहीं खाता है, इसलिए इसे खंभों का अजायबघर कहा जाता है। इतने ज़्यादा यहाँ पर खंभे आपको देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, तुक्के के साथ आंसर आना चाहिए। महाराणा राज सिंह ने सोलह सौ इकहत्तर में वल्लभ संप्रदाय का सुप्रसिद्ध द्वारकाधीश का मंदिर किस स्थान पर है? कुंभलगढ़, गढ़बोर, कांकरोली या हल्दी घाटी? वल्लभ संप्रदाय का प्रसिद्ध द्वारकाधीश का मंदिर कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल कांकरोली राजसमंद में है। किस जिले में है? राजसमंद जिले में। अगला प्रश्न है कि भील पुरुष अपने बालों को ढकने के लिए सर पर जो पहनते हैं उसे क्या कहते हैं? कच्छाबू, पगड़ी, पोतिया या पितोचा? कई बार एग्जाम में पूछा गया है। भील पुरुष अपने बालों को ढकने के लिए सिर पर जो पहनते हैं उसे पोतिया कहते हैं। क्या कहते हैं? पोतिया। तीन नंबर आपका राइट आंसर होगा। ये देखो सुमेलित करना है और ये प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, स्टार लगा लो, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। गुरुजी ऐसा क्या ये एग्जाम में पूछा जा चुका है कई बार प्रश्न। हाँ आंसर बताएं देखिए किसका राइट आता है पहले तो, उसके बाद मैं आंसर बताऊंगा आपको क्या होगा। देखो चित्तौड़ का किला, चित्तौड़ का दुर्ग किस नदियों के संगम पर है? तो ये गंभीरी और बेड़च नदियों के है, गंभीरी और बेड़च। गागरोन का किला ये आपका है काली सिंध और आहू नदी के किनारे। इसके अलावा जो भैंसरोडगढ़ का दुर्ग है वो है चंबल और बामणी नदी के किनारे। मनोहर थाना का दुर्ग ये है परवन और काली सिंध नदी के किनारे। तो इस प्रकार से ये आपका मिलान हो जाएगा। चित्तौड़ का किला किस नदियों के किनारे है? संगम पर है, गंभीरी और बेड़च नदी के किनारे है। गागरोन का दुर्ग जो कि झालावाड़ में है, काली सिंध और आहू नदियों के किनारे है। भैंसरोडगढ़ का दुर्ग चित्तौड़गढ़ में बामणी और चंबल नदी के किनारे। मनोहर थाना का दुर्ग ये चंबल और ये परवन और काली सिंध। बिल्कुल राइट आंसर आ चुका है सभी का। तो यहाँ पर कूट क्या राइट हो जाएगा? एक नंबर आपका राइट हो जाएगा। एक नंबर होगा नहीं, दो नंबर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखो और आ चुका है सुमेलित करने वाला प्रश्न, और बहुत ही अच्छा प्रश्न है। ऐसा प्रश्न आता है तो आपका तुरंत आंसर आना चाहिए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखो राजपुरा दरीबा क्या है यहाँ पर? शीशा और जस्ता, शीशा और जस्ता है बिल्कुल। नाथरा की पाल यहाँ पर लोहे अयस्क, लोहे अयस्क बिल्कुल राइट हो जाएगा। और खोदरीबा में क्या है? तांबा। इसके अलावा पीछे बचा बांदर सिंदरी, यहाँ पर बेरिलियम। बिल्कुल सभी का राइट आना चाहिए।
अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान का मृगवन कहलाता है। राजस्थान का मृगवन क्या कहलाता है? माचिया सफारी पार्क। एक नंबर राइट हो जाएगा, जो कि आपका जोधपुर में है। कहाँ पर है? जोधपुर में। निम्न में से आर्द्र जलवायु वाला जिला कौन सा है? झालावाड़, टोंक, सीकर या अलवर? आर्द्र जलवायु दो नंबर राइट हो जाएगा टोंक। और इसके अंतर्गत कौन कौन से जिले हैं? जो आपके भरतपुर, धौलपुर, दौसा, टोंक, सवाई माधोपुर, करौली, ये सभी जिले शामिल है। अगला है कि भीखाबाई सागवाड़ा नहर सिंचाई परियोजना में कौन सा जिला लाभान्वित है? किस जिले को लाभ मिलता है? डूंगरपुर, जालोर, उदयपुर या सीकर? भारत सरकार द्वारा ये योजना चालू की गई है। एक नंबर राइट हो जाएगा डूंगरपुर। क्या हो जाएगा? डूंगरपुर। कुल मिलाकर यहाँ पर जो सिंचाई की जाती है वो ग्यारह हज़ार आठ सौ ग्यारह हेक्टेयर क्षेत्र में की जाती है, ग्यारह हज़ार आठ सौ ग्यारह हेक्टेयर। अगला है कि खस का कौन सा भाग इत्र शरबत निर्माण में उपयोगी है? यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। जड़, पत्ती, फूल या बीज। राजस्थान में सवाई माधोपुर, भरतपुर, टोंक जिलों में पाई जाने वाली इस घास की जड़ों से सुगंधित तेल निकाला जाता है। क्या निकालते हैं? तेल। किसे? जड़ों से। एक नंबर राइट हो जाएगा, इत्र और शरबत बनाने के लिए। अगला प्रश्न आज की क्लास का अंतिम प्रश्न, राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभयारण्य किन किन जिलों में है? राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभयारण्य की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अठहत्तर में हुई थी। राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश जिलों में, राज्यों में है। जिले नहीं है, राज्य पूछे गए हैं। चंबल नदी के कुल आठ सौ, चंबल नदी के कुल दो सौ अस्सी किलोमीटर, कितने? दो सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में लंबा है। इसके अलावा बिल्कुल राइट आंसर आ चुका है दो नंबर, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में है। दो नंबर आपका राइट हो जाएगा भाई। आज की क्लास में हमने राजस्थान जीके के पैंतालीस परसेंट कवर किए, जैसा कि कांस्टेबल एग्जाम में पूछे जाएंगे। आपके कितने राइट हुए हैं नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। और इसकी पीडीएफ पाने के लिए हमने सुविधा उपलब्ध करवा दी है। अपनी जो वेबसाइट है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है उसके ऊपर आप क्लिक करें, आपको सारे के सारे प्रश्न वहाँ पर मिलते रहेंगे। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।